मामला बेरोजगार का हो या फिर बलात्कार का, सरकार सब पर भारी है। ऐसा रायता बिखेरती है कि समेटते समेटते जनता थक कर भूल जाती है। अब देखिए बलात्कार के मामले में क्या हुआ। दो दिनों तक कहते रहे दरिंदे बच नहीं पाएंगे, और अब कह रहे हैं बलात्कार हुआ या नहीं यह जांच का विषय है। आपको याद है बेरोजगारों के साथ भी इस सरकार ने यही किया था। पहले कहते रहे रीट का पेपर आउट हुआ ही नहीं, फिर जब पेपर सामने आ गया, कहानी सामने आ गई, बत्तीलाल मीणा का नाम सामने आ गया, तो कहने लगे कि दोषी बख्शे नहीं जाएंगे। उसके बाद ऐसा रायता बिखेरा कि रीट के परीक्षार्थी भूल भी गए कि हमारा पेपर भी आउट हुआ था। अब कौन याद रखता है कि भजन लाल कहां है। इसी तरह से बलात्कार के मामले में भी ऐसा रायता बिखेरे हैं कि ऐसा न हो कि थोड़े दिन बाद लोग भूल जाएं कि बलात्कारी या फिर अपराध करने वाला कौन था, कहां से आया था, क्योंकि सरकार ने अपना पूरा समय कंफ्यूजन में ही निकाल दिया है। रीट परीक्षार्थी पचास हजार पद करने की मांग करते रहे, करते रहे, करते रहे, नेता मिलते रहे, आश्वासन देते रहे, और फिर एक दिन अचानक से घोषणा हो गई बीस हजार पद के लिए नई परीक्षा होगी, यानी वहां भी कंफ्यूजन। ऐसे तर्क दिया गया जैसे ये बच्चे कोई अपराधी हों जिनका रिजल्ट निकल जाएगा तो कोहराम मच जाएगा, पचास हजार पद करना बड़ा अन्याय हो जाएगा। ये पूरा सरकार जो है पांच सालों में कंफ्यूजन में इसलिए चल रही है क्योंकि गोल गोल चलोगे तभी तो पांच साल पहले जहां से चले थे वहीं पहुंचोगे। यह स्थिति है। यह तस्वीर मैं आपको क्यों दिखा रहा हूं? यह sachin pilot की तस्वीर है जहां पर पतंग बना के परिवार वाले और उनके कुछ समर्थक भी हैं, sachin pilot की पतंग उड़ा रहे थे मकर संक्रांति के मौके पर। यह मैं इसलिए दिखा रहा हूं आपको क्योंकि अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में उम्मीदों से लबरेज हैं। जब उनसे पूछा गया कि आपकी सरकार में कितने डिप्टी सीएम होंगे, तो उन्होंने कहा कि उप मुख्यमंत्री का कोई पद नहीं होता, डिप्टी सीएम का कोई पद नहीं होता, जो बनाए गए थे वो कूड़े ही उठा रहे थे, वो कूड़े भी नहीं उठा पाए। sachin pilot न कूड़े उठाने वाले थे, न कूड़े उठाने के लिए इस पद पर बैठे थे, इसीलिए यह पद त्याग दिए।
लोग कहते हैं कि पायलट ने बड़ी गलती की। आज अखिलेश यादव ने यही कहा है कि गलती शायद sachin pilot ने तब की थी जब डिप्टी सीएम का पद लिया था, गलती तब नहीं की थी जब छोड़े थे। ये तस्वीर इसलिए मैं आपको दिखा रहा था। लेकिन ये दूसरी तस्वीर जो मैं दिखा रहा हूं, ये त्रिभुवन जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उन्होंने सवाल उठाया है किरोड़ी लाल मीणा अगर किरोड़ी लाल चतुर्वेदी होते, शेखावत होते, या फिर इनके कहने का मतलब है किसी अपर कास्ट के होते, तो क्या डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा वहीं होते जहां आज हैं? डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जिस तरह से पिछले दो सालों में rajasthan में आंदोलन किए हैं, चाहे बेरोजगारों के साथ हो या फिर बलात्कार के मामले पर हो या संविदा कर्मियों के साथ हो, पैरा टीचर्स के साथ हो, हर जगह वह नजर आए हैं आंदोलन करते हुए। इतना आंदोलन करने वाला इस उम्र में नेता अगर बीजेपी में ऊपर नहीं जा पा रहा है तो इसलिए त्रिभुवन जी जैसे पत्रकार सवाल उठते हैं, उठाते हैं कि राजनीति में जाति ताकत भी होती है और कमजोरी भी होती है। बीजेपी के लिए सोचने का समय है कि उत्तर प्रदेश में ओबीसी और पिछड़ी जातियां, दलित जातियां क्यों छोड़कर जा रही हैं। डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा वह सम्मान बीजेपी में क्यों नहीं पा पाए जिस सम्मान के वह हकदार हैं। इस उम्र में क्या ऊर्जा है इस नेता में, अकेले ही बलात्कार के मामले पे पूरे देश को हिला दिया। जरा सोचिए, डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जैसा नेता अगर बीजेपी के पास नहीं होता तो बलात्कार जैसे मुद्दे भी दम तोड़ देते हैं। अकेले बलात्कार जैसे मुद्दे नहीं, रीट पेपर लीक हुआ तो परीक्षार्थी चले गए, मगर सबसे आखिरी में डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा शहीद स्मारक से उठे। रातों रात वह व्यक्ति उदयपुर से भाग कर आया परीक्षार्थियों के बीच बैठने के लिए। यह उसकी ताकत है। इसलिए अगर वरिष्ठ पत्रकार इस तरह की टिप्पणी करते हैं तो बीजेपी के लिए सोचने का समय है कि कौन नेता है जो rajasthan में विपक्ष की भूमिका निभा रहा है और वह क्यों हाशिए पर है। अगर वह हाशिए पर है तो फिर बीजेपी के साथ पिछड़ी जातियों का मोह भंग क्यों हो रहा है उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा हम बात करेंगे कि जब rajasthan में बलात्कार पीड़िता या सरकार के भाषा में कहें कि अपराध पीड़िता जिंदगी की जंग लड़ रही थी तो rajasthan सरकार क्या कर रही थी। बड़ा दिलचस्प वाकया है।
उस दिन rajasthan सरकार अपने विधायकों को लेकर, या कहें congress पार्टी अपने विधायकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे थे। उसमें प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा कह रहे थे विधायकों से कि मैं आलाकमान से कह के आया हूं और मैं आपको बता रहा हूं कि निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे निन्यानवे फीसदी हम लोगों का टिकट तय है। जितने 121 हैं, 19 हैं, 23 हैं, 26 हैं, पता नहीं, मगर जो भी हैं सबके टिकट तय हैं। यानी उस विधानसभा क्षेत्र में कोई मेहनत करे ना करे, टिकट तय है। सबने प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा को बधाई देनी शुरू कर दी। उन्होंने कहा कि मैं आपके लिए नहीं, अपने लिए व्यवस्था करके आया हूं कि मेरा टिकट पक्का हो जाए। प्रदेश अध्यक्ष भी डरा हुआ है कि कहीं मेरा टिकट न कट जाए। इसलिए कि जिस तरह की राजनीति rajasthan में हो रही है, कहीं ना कहीं मैं बार-बार कहता हूं कि पूरा घेरा sachin pilot को ध्यान में रखकर घेरा जा रहा है। अब जिस तरह से यहां पर डिजिटली सदस्य बनाए जा रहे हैं और यह सदस्य बनाने की जिम्मेदारी विधायकों को दी गई है, कहीं ना कहीं यह व्यवस्था की जा रही है कि किसी भी तरह से विधायकों को प्रलोभन देकर हम अपने पास रखें ताकि सरकार चलती रहे। बेरोजगारी और बलात्कार जैसे मुद्दे तो उठते हैं और जनता भूल जाती है। देखिए, बेरोजगार संघर्ष कर रहे हैं, मगर congress के विधायक दो साल आगे के लिए रोजगार अपना तय कर रहे हैं। और कहा गया कि विधायकों की यह छूट केवल rajasthan में दी गई है सदस्य बनाने के लिए और कहीं नहीं दी गई है। इस पार्टी का क्या होगा जहां पर जिलाध्यक्ष नहीं बल्कि विधायक तय करेंगे कि कौन डिजिटल सदस्य बनाएगा। अगर विधायक को टिकट नहीं मिलता है तो फिर सारे सदस्य लेकर वह चला जाएगा और पार्टी खड़ी रह जाएगी। और गोविंद सिंह डोटासरा बता रहे थे यह खास व्यवस्था rajasthan के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने करवाई है। यह क्यों करवाई है आप समझ सकते हैं। rajasthan में अप्रैल में राज्यसभा चुनाव होने हैं। राज्यसभा चुनाव से पहले विधायकों को चूचू का मुरब्बा फिर से चुसाया जाना है, क्योंकि विधायकों में भारी नाराजगी है। यह भी कहा जा रहा है कि ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए टीचरों के तरफ से काफी दबाव है। आपको याद है कैसे खुश करने के लिए कहा गया कि तृतीय श्रेणी के शिक्षक लेवल वन, लेवल टू सबके लिए स्थानांतरण नीति बनेगी, ट्रांसफर पॉलिसी बनेगी, मगर उसका क्या हुआ कोई नहीं जानता। भारी भरकम खर्च कर यहां से वहां टीचर दौड़ दौड़ के आवेदन देकर आए, मगर उसका क्या हुआ किसी को पता नहीं। शिक्षा मंत्री तो पार्टी में चले गए। नए शिक्षा मंत्री बने हैं बीडी कल्ला, वह खुशी नहीं रहते हैं। उन्हें लगता है कि 2003 के पहले शिक्षा मंत्री थे और आज 18 साल बाद, 19 साल बाद वापस वही पद मिला है। यह तो नाइंसाफी हो गई है। काश वह समझ पाते कि rajasthan की जनता इसी मन स्थिति से गुजर रही है कि नाइंसाफी हो गई है। मगर rajasthan Tak इंसाफ की लड़ाई लड़ता रहेगा। आप देखते रहिए rajasthan Tak.